तोड़ी विल रीड पोएम दे रोड नौट टेकन ya this poem is written by Robert Fros Robert Frosd in American point, और उन्होंने बहुत सारी poem लिखी है और उनकी जो there को as ap बहुत easier तो उससे पहले स्कीवन चैसे पहलेam इसकी बड़ मिनंग्स देख लेते हैं फर्स्ट, diverged, separate and took a different direction diverged मतलब होता है कि एक चीज जो दो भागों में बट गई हो अलग-अलग direction में undergrowth, dense growth of plant and bushes जो काटेदार जाड़िया होती है उनको undergrowth का जाता है wanted wear had not been used वो चीज जो use नहीं हुई है यहां पर poem में है रास्ता पाथ जो use नहीं हुआ है तो उसका यहां पर wanted wear है had not been used वो चीज वो पाथ वो रास्ता जो use नहीं हुआ है hence here in the future यहां पर hence का meaning है in the future, future में dear student आप इसका screenshot लेकर यह जो word meaning है यह learn कर सकते हो और write down in notebook काफी टाइम जो scene passage आते है poem से उन में पूछा जाता है poem and point का name so the name of the poem is the road not taken and it is written by Robert Frost okay यह जो poem है यह इससे related है कि इसमें जो point है उसके सामने दो रास्ते आ जाते है आप वो सोचता है कि वो किस के उपर चले and I would ask you जब ऐसी situation आती है कि हमारे पास दो choices होती है आप लोगों के साथ भी ऐसी situation आती हो कि जैसे students है वो 10th pass out होते है 12th होते तो उनके पास भी दो रास्ते होते कि कौन सी साइट पे जाए arts चुने या फिर related to subject या commerce में जाए इसी तरह point के पास भी दो choices है यहां पे only सरफ path की बात नहीं किये बलकि रास्ते की बात ना करकि जो human है human life ने भी ऐसी बहुत सारी बाते होती है बहुत सारी ऐसी situation होती ही जब हमारे सामने दो choices होती है लेकिन हमें उसमें से एक कोई accept करना होता है एक ही choose करनी होती है then you have two different choices so now let's get start point two roads diverging in yellow wood दो road है वो diverge हो रहे है अलग-अलग रास्ते में जा रहे है इन्हें yellow wood yellow wood यहां पे forest को का गया है जो autumn season आती है उसमें पत्ते है वो गिर जाते है और जो forest है वो पूरे yellow हो जाता है तो दो road है वो diverge हो रहे है इन्हें yellow wood yellow forest में दो road है वो एक इस तरफ जा रहा है जैसे एक for example यहां पे point है और दो road एक इस तरफ जा रहा है और एक इस तरफ तो diverge हो रहे है and sorry I could not travel both point कहता है कि sorry I could not travel both and be one traveler क्योंकि वो एक ही traveler है एक ही यात्री है long I stood काफी time से वो वहां पे खड़ा है point काफी time से यहां पे खड़ा है और सोच रहा है कि मैं कौन से रस्ते को चूज करूँ and lock down one as far as I could to where it bent in the undergrowth और वो नीची देख रहा है as far as I could जहां तक वो देख सकता था वहां तक देख रहा है और to where it bent in the undergrowth उसको क्या दिखता है आगे चलकर जो path है जो रास्ता है वो क्या हो जाता है बैंट हो जाता है कहां पे जो undergrowth means जो बुसिज होती है जहाडिया में जाकर वो रास्ता बैंट हो जाता है इसलिए point को कुछ भी clear clarification नहीं है यहां पर कि यह रास्ता कहां जा रहा है और यह वाला किदर जा रहा है इसमें देखी स्टूडेंट इसमें चार्ज वन टू टू त्री फोर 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 स्टेंज है कि यह हमारी पॉइम है और एवरी स्टेंजा five lines है second then took the other just as fear थोड़ी देर में point ने सोस्ते सोस्ते एक रास्ता है वो चूज कर लिया है उसको just as fear वो ठीक लगा दूसरे से and having perhaps the better claim यहां परहप्स कभी यूज किया है it means वो इस रास्ते को लेकर confirm नहीं है कि यह रास्ता उसके लिए better ही होगा बट उसने वो रास्ता चूज कर लिया है क्योंकि उसको वो ही better लगा दूसरे रास्ते से because क्यों लगा it was grassy and wanted we are though as far for that the passing there had worn them really about the same क्योंकि वो रास्ता था वो बहुत ही grassy था और ऐसा लग रहा था though as the passing there की वहां पर ज़्यादा लोग नहीं गए होंगे क्योंकि अगर ज़्यादा लोग उस रास्ते से जाते तो grass थी वो इतनी ज़्यादा fresh नहीं दिखती क्योंकि grass के उपर लोगों को चलने से जो barefoot है वो नहीं थे वहां पे और grass है वो दबी हुई नहीं थी इसलिए point ने अंदाजा लगाया कि यहां पर ज़्यादा लोग नहीं चले होंगे had gone them really about the same अब उसको आगे चलकर दोनों रास्ते वो same दिख रहे थे third stanza and both that morning equally in leaves no step had trodden black अब आगे जाके point ने यह अंदाजा लगाया है कि दोनों रास्ते एक हैं क्योंकि वहां पे leaves पड़े थे पत्ते पड़े थे वो trodden black नहीं थे it means जो crush नहीं हो रहे थे जो leaves पड़े हुए थे वो crush नहीं हो रहे थे तो point को दोनों रास्ते same लग रहे थे oh I kept the first for another day बोलता है कि इस रास्ते पर मैं जा रहा हूं इसके तो मैं चलूंगा ही but किसी दूसरे दिन दूसरे रास्ते को भी try करूंगा yet knowing how way leads on the way I doubt if I should ever come back point जानता था कि वो जिस रास्ते पर चल रहा है उस रास्ते से वापस आकर चलना तो उसके लिए possible नहीं था but वो ये भी doubtful था उसको ये भी नहीं पता था कि क्या वो इस रास्ते पर जाकर फिर कपी वापस आकर इस रास्ते के उपर चल पाएगा फॉर्थ एंड लास्ट एंजा आई शेल बी टैलिंग दिस विद ए साथ वो एक बहुत ही गहरी डीप ब्रीथ लेके वे बताता है सम्वेर एजिस एंड एजिस हैंज जब बहुत ज़्यादा टाइम हो जाएगा तब वो क्या बताएगा बताता है कि मैं जब बहुत ज़्यादा टाइम हो जाएगा तब मैं यह बताऊंगा कि मैंने एक ऐसा रोड चूच किया था जहां पे ज़्यादा लोगों ने ट्रैल नहीं किया था और उस वे ने उस रास्ते ने मेरी पूरी लाइफ है वो चेंज कर दी रिटन बाइ रोबर्ट फ्रोस यहां पे हमारी पॉएम है वो कंप्लीट होती है और इसका थीम भी यह है कि लाइफ में भी हमारे साथ ऐसा ही होता है कि हम हमारे सामने दो चोईसी होती है बट हम दोनों को चूज न करके हमें हमें एक ही चोईस चूज करनी होती है तो now we will discuss question answer first question is where does the traveler find himself what what problem does he face जो traveler है वो कहां पे अपने आपको पाता है और क्या problem face करता है the traveler find himself at a point where two roads diverge जहां पे दो road diverge होते है separate होते है वहां पे अपने आपको पाता है and his problem is to decide on the which road to he should walk और वो यह decide करता है उसको यह problem आती है कि वो कौन सा road उसके लिए सही होगा कौन से road के उपर वो चले next discuss what the phrases mean to you dear students यहां पे पूरी पॉइम है इसमें बहुत सारे phrases का यूज होते है फ्रेजिस मिन्स क्या होता है आप लोगों ने हिंदी में भी पढ़ा होगा आप लोगों ने हो क्रोटाइल क्रोकोटाइल टीर्स हिंदी में पढ़ा होगा कि क्रोपोटाइल टीर्स मतलब होता है मगरमच के आसू जूटे आसू दिखावें के आसू तो उनको फ्रेज का जाता है इंदी में भी ओते हैं इंति में वाक्यान से मुहावरे का जाता है और English में उनको phrases का जाता है तो इस Poem में बहुत सारे phrases का यूज हुआ है देखिए यह यलो वूड तो yellow wood एक phrases है तो इसका मिनिंग क्या होता है यलो वूड कहां पर यूज किया है हमने Poem में वैसे इसका क्लिरिफिकेशन कर दिया कि येलो फूड क्या है तो आंसर है अकोर्डिंग टू फ्रेज इन दा आॉटम सीजन आॉटम के सीजन में जो पत्ते गिर जाते हैं उनको येलो फूड कहा है इसका मिनिंग क्या है इसका फ्रेज का मिनिंग क्या है दर रोड वहां पर जादा लोग नहीं चले थे जादा लोग उनने ट्रावल नहीं किया था पासिंग दियर पासिंग दियर मिनिंग इट इंप्लाइज वोकिंग ओन दा रोड वोड के उपर लोग गए पासिंग दियर बहां से गुजरे लिवस नो स्टैप हैड ट्रोडन ब्लैक देखी स्टूडेंस यहां पर हमने पॉएम में पढ़ा था कि ट्रोडन ब्लैक ऐसे लिवस जो हमारे जो फूट से नोट क्रेश्ट बाइफूट फूट से ख्रश्ट नहीं हुए हैं नहीं ख्रश्ट किये गए हैं तो इसका मिनिंग है इट मीज दा लिवस हैड नोट बीन ख्रश्ट अंडर दा फिट ऑफ ट्रेवलर्स के दवारा वो ख्रश्ट नहीं किये गए हैं यह पॉएम में हमने पड़ा है आगे जाकर क्या होता है कि एक रास्ता है वो दो रास्ते होते हैं वो डाइवर्ज हो जाते हैं how one road leads to another question number three is there are difference between the two roads as the poet described देखो first in stanza two and three stanza two or three में poet ने क्या describe किया है क्या दोनो road के उपर difference दिया है तो answer है there is no difference between the two roads in stanza two and three देखे students आप लोग भी देख सकते हो stanza first second और third यहां पर दिखाए गए हैं तो देखे second second stanza और three stanza दोनों में कोई changes नहीं हुआ है यहां पर point है उसका जो रास्ता है दोनों आगे जाकर उसको सेम ही लगते हैं तो यहां पर दोनों का screenshot लेगे इसको read कर सकते हो और देख सकते हो कि क्या दोनों में difference है second and third stanza in the last two lines of the poem in the last two lines of the poem last two lines of the poem the poem tells that the road he opted मतलब decide किया है for his last travels point ने last में क्या decide किया है ऐसा way जहां पर बहुत सारे लोग नहीं चले हुए हो you can see last two lines question number four what do you think the last two lines of the poem mean last की two lines में point का क्या meaning है looking the point regret his choice और accept it क्या वो अपनी choices को regret कर देता है नकार देता या accept करता है answer is the last two lines of the poem mean the acceptance of reality point है वो reality को accept करता है the point made a choice and accepted the challenge path और यहाँ पर point है वो एक challenges person है challenge को accept करने वाला है तो वो इस challenge को accept कर लेता है he took an unexplored path in his life और अपनी life में ऐसे रास्ते को चुनता है जो उसके लिए unknown है वो नहीं जानता उस रास्ते को he wanted to do something different in his life so he choose the less traveled road वो अपनी life में है वो challenge को accept करता है इसलिए उसने ऐसा रास्ता चुना जो सबसे different है और उस रास्ते पे बहुत कम लोग चले है no he does not regret his choice और वो अपनी choice को regret नहीं करता है dear student I hope पूरी poem and question answer आपको समझ में आ गए होंगे so write question answer in your notebook and learn also thank you